नवजाट शशू को मा का स्ने मिले, उस मा को दूट समय पर मिले, ये नवजाट के साथ बच्छों के लिए बहुत जरूरी है। इस मकसद को तै करने में लगी है राजधानी जैपुर की जीवन धारा मिल्क बैंक। सही माइने में ये बैंक अपने नाम के अनुसार शशू की सेवा कर रही है, ये बैंक राजधानी जैपुर में ये पुनीत और पुन्य का सेवा कारे कर रही है। माता ये शूदा मदर्स डे पर देखिए हमारी समवादाता प्राची की खास रेपोर्ट। राजधानी जैपुर के महिला चिकित साले में मिल्क बैंक जीवनधारा पुनीत कार्य कर रहा है जीवनधारा की इस्थापना का उद्देश्य देश भर में नवजाद शिशु को मा का प्यार और दुलार देना रहा है यहां कई माताएं नवजाद बच्चों के लिए यशोधा बनी हुई है जो उनको मिल्क बैंक के जरिये समय पर दूद दे रही है इससे शिशुओं का जीवन सवर्दारा पुनीत कर रहा हापी मदर स्टे शिशुओं का सहारा जीवनधारा नवजाद शिशुओं को नया जीवन दे रही जीवनधारा मिल्क बैंक के माध्यम से यशोधा बनी माताएं ये माताएं दे रही हैं बच्चों को जीवनधारा शिशुओं की दूद की पूर्टी के लिए एक जुट प्रयास मात्र शक्ति को दिया जा रहा है बढ़ावा नवजाच शिशुओं के लिए मिल्क बैंक में दूद जमा करना और बच्चों को स्वस्त रखने के लिए ट्रेनिंग भी दी जाती है जीवनधारा के माध्यम से कैसे नवजाच शिशुओं और जननी को दूद के माध्यम से जीवनदान दिया जाता है हमारी समवादाता प्राची सैनी ने मिल्क बैंक के संचालक से खास बात चीट की विश्व का पहला हिूमन मिल्क बैंक आस्ट्रिया के वियना शहर में इस्थापित हुआ वहीं भारत में ये श्रेय मुंबई महानगर को मिला इसके बाद तो ये सिलसला देश के कई शहरों में शुरू हो गया इसके बाद तो ब्रेस्ट मिल्क बैंक की बहुतायत ने दुनिया के सामने एक उत्तम उधारन पेश करना शुरू कर दिया और निश्चित तोर पर इस जागरुपता से नवजाज शिशू की मृत्युदर में भी कमी होने लगी है आज हम मौजूद है महिला चिकित साले में जहां पर जीविंधारा मिल्क बैंक जो है उसकी स्थापना की गई थी और यहां पर खास तोर पर जो लैक्टिकेटिंग मदर्स हैं और जो नवजाज शिशू हैं उनके लिए बहतर विवस्ता की जा रही है तो चलिए हम लोग बात करते हैं दॉक्टर रमीश चौदरी से कि किस तरीके से जो संचालन है इस मिल्क बैंक का वो किया जाता है क्या कुछ प्रॉसेश रहता है जी सर तो मैं आपसे जाना चाहूंगी जो मिल्क बैंक है इसमें किस तरीके से जो महिलाएं हैं उनको अवेर किया जाता है कैसे उनको अप्रोच किया जाता है क्या कुछ प्रॉसेश रहते हैं आपको वैसे तो पता होगा कि भारत में मात्र दुख दुपान अपनी कल्चर रही है और कुछ दोर में उसमें थोड़ा गिरावाट आ गई थी तो राजी सरकार ने सबसे पहले पहल करते हुए जगह जगह पे सेंटर्स आजकल मिल्क बैंक की टर्म को रिप्लेस करके कॉंप्रियंसिव लेक्टेशन मनेजमेंट यूनिट बना दिया तो जीवनदारा नाम से है तो से लेंसी में हम बैंकिंग का हमारा बड़ा उद्देश है नहीं है हमारा उद्देश है कि हर मा अपने बच्चे को का या एंग्जाइटी का या अटेश्मेंट का इस्यों होता है तो लेक्टेशनल काउंसलर्स उनको बेड़ साइड पर जाके वो डारेक्ट फीड करवा देती है कुछ के मिल्क एकत्रित हो के दर्द होने लग जाता है या बच्चा पी नहीं पाता बच्चा नर्सरी में ब मिल्क निकालने की प्रक्रिया अपन मशीन से और हाथ से दोनों तरीके से निकालना उनको से खाते हैं क्योंकि मशीन से निकालना तो अपन यहां पर करेंगे तो गर पे जाने के बाद बच्चा इधी अधूरा है तो उसको कई दिन तक तो निकाल की प्लाना पड़ता है तो तो वो प्रक्री आपन सारी अलग लग बच्छे के अवशक्ता के रिसाब से अपने करते हैं एक और शीज में पूछना चाहूंगी अगर मैं बात करूं कि यह सारा प्रासेस है तो कभी-कभी ऐसा भी होते है कि जो मिल्क है आप उसको एज़ डोनेशन भी यूज़ करते हो तो वो डोनेशन प्रोसेस क्या होता है किस तरीके से आप यह कंफोर्म करते हो कि यह जो दूद करते हैं पहले. मिल्क एक्स्वेशन से पहले हम मा की जांच होती है सब की. उसमें उसको HIV है या नहीं है, Hepatitis B है या नहीं है, Hepatitis C है या नहीं है. ये सारे viral infection की जांच होती है. मा लोकली भी स्वस्थ है या नहीं है. फिर वो जो निकल के store होता है वो सिर्फ उसके बच्चे के लिए होता है. और उसकी बच्चे की आवशकता के बाद यहीं जादा होता है और medically वो fit होती है और वो willing होती है तो ही उसको donate करवाया जाता है. ऐसे नहीं किया जाता है एक बाद donation के बाद सब sample की bacteriological testing होती है उसके बाद अपने पास automated pasteurizer है उसके अंदर pasteurize होता है milk और फिर उसकी post pasteurization फिर microbiological testing होती है और जब तक testing होके नहीं आ जाई तब तक वो hold पे रहता है sample उसमें यदि कहीं भी गड़बड आ जाए तो milk discard होता यदि वो clear आता है और आपने आपको जानके खुशी होगी कि अपने इतने पांच साल के दोरान कोई भी ऐसा कोई sample नहीं है जो फेल वो और उसके बाद वो इस्टोड रहता है और जो इस्टोड मिल्क होता है जो फैमिली और परिवार की मा की सहमती से दूसरे बच्चों के डोनेशन के लिए सट्रिया जाता है वो क्राइटेरिया बनेव होते हैं हुमन मिल्क बेंकिंग एस्टोशेशन का है कॉम्प्रेंसिव एक्टेशन मेनेजमेंट की गवर्मेंट और इंडिया गैडलाइन से उसके सिर्फ लो बर्थ वेट में हर बच्चे को नहीं देते जो अधूरे बच्चे हैं जो 1.5 किलो से उनको दिया जाते हैं तो देखे हमने बात की डॉक्टर रमेश चौदरी से किस तरीके से जो मिल्क बैंक है उसका संचालन किया जाता है क्या कुछ प्रिकॉशन्स रखे जाते हैं उनको किस तरीके से बताया जाता है इस चीज की जानक कर दो